हालो फ्रेंद्स वेलकम टो मैं चानल आज इस वीडियो में प्रिंसेस का ब्लाउस कटिंग और स्टिचिंग बता रहे हूं इसका लेंद्ध लिया है 15 इंच और 14 इंच में कम्प्लिट करना है आपको जो स्क्रीन पर दिख रहे है उस मेजरमेंट के इसाब से में ले रहे हूं और लेंद्ध को इस तरह लाइन ड्रॉ करके शोल्डर लिया है 5 इंच और आर्मोल लिया है 5.5 इंच इसको मार्क लगा कि इस तरह मार्क लगाएगा और चेस्ट है इस ब्लाउस का 36 इंच 36 का फोर्थ पार्ट 9 इंच आता है और एक्स्टर 2 इंच मार्जिन लिया है मैंने टोटल 11 इंच का मैंने chest mark किया आया है इस तरह और west आता है 30 इंच का west उसको 1 इंच extra में टक्स के लिए दे रहे हूँ और 2 इंच extra extra margin दे रहे हूँ इस तरह मैंने mark लगाया हुआ है और chest और कमर की side में दोनों में भी इस तरह line draw किजिएगा और extra margin 2 इंच का मैंने से तरह मैंनेbrar के लिये और यहाँ पर depiction setup के side 1.5 इंच के मैंने इस तरह line draw करके इस तरह एक शेड दिया है मैंने और neck width ले रहीँ 2 five two inch और यह deep neck बरे यहां neck deep ले रहीभी गयारा इंच कई रही हूँ और neck thick width te 3 इंच का ले रही हूँ यहां पर इस तरह line draw करके यहां पर इस तरह एक लाइन ट्रॉ किजिएगा और आपको जो पसंदे वो नेक दे सकते हैं मैंने ड्राउंड मतला राउंड शेप दे रही हूं यहां पर सिंपल निक का है यह कुछ डिजेंस नहीं बना रही हूं और यहां पर चार इंच का दिया है और उपर की सेट मै यह ग्यारा इंच का है इसलिए मैंने साड़े तीन इंच का मैंने उपर के सेट लिया है और इस तरह हम लोग कट करेंगे अभी ब्लाउस को बैक पाड का है यह जैसा मार्किंग लगाया तो उसे सबसे कट कीजिएगा और इधर भी मैंने कट किया है और बैक नेक को मैं बैक इंच मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन ले रही हूँ प्रिंसस कट के लिए फ्रेंट पार्ट तोड़ा सा लेंद्थ उनको आधा इंच ज्यादा चाहिए इसके वज़े से मैंने तोड़ा सा आधा इंच एक्स्ट्रा लेया है और सैड में आप आप देख सकते हैं यहां पर बैक स जो मार्किंग लगा के कट किया ताम लोगों ने उसे साब से आपको इस तरह मार्क लगाना है ऐसा मार्क लगाईएगा और आप कुछ इस तरह आएगा आर्मुल की साइड वान इंच मैने आफ इंच तोड़ा सा लाइटली मैंने शेप दे रही हूँ बिकाउस यह सीवलेस इश का बर्लाव से इसलिए होसे यहां पर टू इंच का मार्क लगा रही होसे कि हा पर नेकविट ले रही हूँ 2.2 इंच और नेकविट ले रही हूँ 6.5 इंच इस तरह लाइन ट्रॉक किजिए का बॉक्स टैप आपको जो पसंद आप दे सकते हो गला भी प्रिंसेस कट के लिए फ्रेंट के लिए राउंड गला देने का ऐसा जरूरी नहीं आप पान गला भी ब मैं लाइन ट्रॉक कर रही हूँ 6.5 इस तरह आम लाइन ट्रॉक है यहाँ पर मैंने देड इंच का लिया हूआ है और देख सकते हैं ऐसे तरह आप शेप दिजिएगा अ के लिए और आर्मॉल की सेड यहां से यहां तक एक शेप दीजिएगा प्रिंसस कट के लिए बहुत आसन तरीके से आप बना सकते हैं बहुत ईजी मेतेड में बता रही हूं आपको और इधर भी एक लाइन ड्रॉ किजिएगा यहां से यहां तक और वह हुआ है फ्रेंट मार्जिन नहीं चोड़ने करेता है जैसे तरह के सेम लोगों ने मार्क लागाया था उसी साब से अब कट कीजिएगा अब देख सकते हैं इस तरह में नहीं कट किया है अब प्रिंसस कट का यह जो फ्रेंट पार्टे इसको भी कट करेंगे अब पहला यह वाला लाइन को कट किजिएगा मैंने फ्रेंट का यह बना रही हूं इसतील में फ्रेंट का यह पार्ट को भी मैं कट करी हो अब चाहिए तो बैग कुक का भीrite सकती हूं मैं आगी वीडियो अफ्लोड करेंगी बैग कट को किस तरह बनाने का है वो भी आप देख सकते हैं मैंने डबल और नीचे की सेट जो कपड़ा है उसको कटींग करके मेंन फेब्रिक को सीधा कीजिएगा और आफ इंच का मार्जिन से चोड़ते हुए इस तरह कट कीजिएगा मेंन फेब्रिक में हम लोग आटैश करने वाले इसलिए 58 का मार्जिन चोड़ना है और यहाँ पर मैंने फ्रेंट का जो पाटे उसको भी मैं कट कर रही हूँ यह सिवलेस में बना रही हूँ आपको विद स्लिव चाहिए तो भी मैं आगे वीडियो अप्लोड करते रहूँगी और यहाँ पर भी यह वाला पाट को रखते हुए इस तरह कट किजिएगा और कटिंग पूरा हो गया अभी मैं स्टिचिंग कैसे करने का मैं बताऊंगी आपको पहले स्टिचिंग करने के टाइम आप देख सकते हैं मैं सब पाट को अटेच करके लेना है आप देख सकते हैं इस तरह फ्रेंट पाट को अटेच किजिएगा में फेब्रिक में रखके आप अटेच करने के टाइम एक अटेच्मिन भी इस तरह अटेच करके आप स्टिचिंग कर सकते हैं आप स्टिचिंग कर सकते हैं और एक्स्ट्रा पाट मार जी ने इसको कट किजिएगा आप देख सकते हैं मैंने इस तरह में फेब्रिक में रखके मैंने कटेचिंग करके इस तरह हैं एक्स्ट्रा मार जी ने इस तरह हैं किजिएगा आपकी कुछ योग डाउड्स रहेगा तो भी आप कमेंट्स में बता सकते हैं आपको वीडियो कैसा लागा जो भी हो और यहाँ पर एक्स्ट्रा मार जीन को कट किजिएगा आप देख सकते हैं प्रिंसेस कट का यह वाला पार्ट स्टिचिंग करके हुआ है इस तरह कुछ आता है और दुसरा पार्ट को भी हम लोग स्टिचिंग करेंगी आमने सामने इस तरह रखके स्टिचिंग करना है और यहां पर पूरा एक स्टिचिंग करने के टेम कौन सो भी कप्ड़े को कीचने करेता है और एक फ्री एंड से इस तरह रखे स्टिचिंग करने करेता है और एक्स्टा मर्जिन को कट किजिएगा और यह मैंने कटिंग नहीं किया था वो एक्स्टा मर्जिन टू इंच एक्स्टा चोड़ा था चेस्ट और कमर के सेड वह वाला पार्ट को मैंने चोटा सा कट लगाया मैंने और ये वाला पाट को भी सेम इसी तरह पूरा स्टिचिंग करके एक्स्ट्रा मर्जिन को कट करना है आप देख सकते हैं कुछ इस तरह आता है अब कैसे जांट करने का मैं बताऊंगी आपको कैसे स्टिचिंग करने का जैसे मतलब कटिंग और स्टिचिंग दोनों भी देख सकते हैं इस तरह आप रखके स्टिचिंग करने करेते हैं काटिंग अपका बराबर रहेगा तो स्वीचिंग करने करने का पूलावस का डबल स्टिचिंग लागाईएगा यहाँ पर अब देख सकते इस तरह आता है प्रिंसेस कट का बहुत आसान तरी किस्वे में बता रही हूँ आपको बहुत इजी मेतेड में और स्टेब बेस्टेब स्लोली बता रही हूँ आपको कैसे कटिंग और स्टिचिंग दोनों भी अब दुसरा पाट को भी सेम इसी तरह आप लोग स्टिचिंग करके लेंगे आप देख सकते यहां से रखते हुए स्टिचिंग किजिएगा और ब्लाउस का बैक सेट का डिज़ेंग भी मैंने अप्लोड किया हुआ है आप मेरी चानल में जाके देख सकते हैं बहुत स्लोली बहुत बेसिक वाला मैंने डिज़ेंग अप्लोड किया है बहुत सारा क्योंकि मैं बिगिनर्स के लिए मैं बना रही हूँ तो मैंने बहुत सारा वीडियो एकदम बेसिक रहे हैं डिजाइन से आप बहुत आसन तरीके से आप सीख सकते हो यहाँ पर मैंने उख्खा पट्टी लगा रही हो यह 1.2 इंच का मैंने वेर्थ में लिया है और यहाँ पर इस तरह लिया हुआ है मैंने और यहाँ पर उपर की साइट रखके पट्टी को स्टिचिंग किजिएगा और एक्स्ट्रा माजीन आते है उसको कट किजिए और यहाँ पर पट्टी को फोल्डिंग करके और एक स्टिचिंग लगाई और यहाँ पर फोल्डिंग करके फाइनल एक स्टिचिंग इस तरह लगा सकते है यहां पर और एक स्टिचिंग लगाएगा फिनिशिंग के साथ अब देख सकते हैं वन सैट का पार्ट रडी हुआ है और दुसरा सैट का हम लोग स्टिचिंग करेंगे यहां पर मैंने मेंन फैब्रिक और लाइनिंग का पीस अस्तर का पीस दोनों को भी मैंने अटेच करके टू पइंट फा इंप का पटि मैंने रेडी किया था उसको इस तरह आटेच कर रही हूँ इस तरह फोल्डिंग करने के बाद जो स्टिचिंग के हुआ पाट को अंदर फोल्डिंग करके एक फिनिशिंग के साथ इस तरह स्टिचिंग की जै ऐ मैंने एक्स्ट्रा वन इंच का यी बाहर की तरफ वन इंच का ही कपड़ात है उस तरह मैंने स्टिचिंग कर रही हूँ आप 2.5 इंच का पट्टी लिया तो बराबर हो जाएगा वन इंच का एक हाई का पट्टी हो जाएगा और दोनों पाट को इस तरह मिलाते हुए हुकाई पट्टी सेम बराबर या क्या आप देख सकते हो प्रॉपर आया है क्या एक्स्ट्रा कुछ आया है तो नीचे के साइड में कट किजिएगा उपर के साइड कट मत किजिएगा और यहां पर बैक सेट का में स्टिचिंग करूंगी अभी और मैंने बहुत आसन तरीका में बताऊंगी आपको कैसे गले को कैनवस लगाने का आप बीगिनर्स रहेगा तो बहुत इजी तरीके से आप लगा सकते हो मैंने इसलिए बैक का जो नेक पाटे उसको मैंने कटिंग नहीं किया है म मैंने आपको बहुत आसन तरीका में बताऊंगी इस वीडियो पर और इस तरफ फोल्डिंग करके और एक यहां पर स्टिचिंग लगाईए आप चाहिए तो कमर की सैड आप पट्टी भी देख सकते हो एक्स्ट्रा और अभी चारों सैड में भी पूरा स्टिचिंग सैड में भी हो गया अभी एक्स्टा जो मार्जिन है उसको कट कीजिए आप बिगिनर्स रहेगा तो आपको कैन्वर्स लगाने को प्रोब्लम रहेगा तो मतलदिक्कत आता होगा तो आप इस मेथड को फालो कर सकते मैंने कैन्वर्स लिया है आप देख सकते है शाइनिंग इस पारफ पर है को ग्या इंच का लेंद डिप्ने घृट में लिया था लेंद में और मैंने एक इन्च इक्स्टा मार्जिन लिए उए और निकुर्ग ले रहे हूं फोल्डिंग वाला पारफ में इस तरह मैंने निकूच को शाइं गदैनग 27-27 पेक्ड़ मेंने 5 लगाया तो उसी साब से ही सिर्फ नेक के लिए यहां पर इस तरह मार्क लागाईएगा कौन सा भी आप डिजैन भी इस तरह बना सकते कौन सा भी डिजैन चाहिए तो भी मैंने सिर्फ गोल गला बना रही हूं राउंड शेप दे रही हूं और नीची के सेट में वान नीच का इस तरह पूरा नेक में मार्क लागाईएगा मार्क लागा की इस तरह एक शेप देना है आपको चाहिए तो आप डिजैन भी इस तरह कर सकते हूं बिगिनर्स रहेगा तो मैं बोलती हूं कि इसी मेटेड में आप फालो कीजिए कुए सा भी आपको कन्फिस भी नहीं अब यहाँ पर मैंने एक अटेच्पिन यहाँ लगा रही हूँ ताकि अम लोग कटिंग करने के टाइम कौन सा भी मतलब पेपर यहाँ से यहाँ वहाँ ना ही ले इसलिए और जिस तरह मार्किंग लगाई हुआ पाट को इस तरह कट कर रही हूँ और यहाँ पर मैंने वान नीच का इस तरह मैं सपावना वन नीच है इस तरह मैंने मार्क लगा के कट कर रही हूँ और इस तरह आप कट किजिएगा और एक्स्टा जो यहाँ पर है मार्क लगाया था जो पीसी इसको भी एक फिनिशिंग के साथ कट किजिएगा मैंने फ्रेंट में आप देख सकते हैं मैंने कटिंग नहीं किया है और पिन निकाल के मैं दिखाती हूँ आपको फ्रेंट में ने कटिंग नहीं किया ताकि स्टिचिंग करने का टाइम कपड़ा हिलाने इसलिए मैंने कटिंग नहीं किया है और यहाँ पर एक्स्टा जो फैब्रिक आते है उसको कटिंग किजिएगा और पहला यहाँ से फोल्डिंग करके और एक स्टिचिंग लगाईए फिनिशिंग के साथ आप चाहिए तो यहाँ पर जो अस्तर का जो पीसे उसको आप एक्स्टा मार्जिन चोड़के स्टिचिंग कर सकते थे बट मेरे पास जो अस्तर का पीसे तोड़ा सा कम पड़ा इसलिए मैंने कैन्वर्स को यह कैन्वर्स के साथ पीस को भी इस तरह में फोल्डिंग करके स्टिचिंग कर रह स्टिचिंग हो गया है अब देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर और एक स्टिचिंग लगाईए और बैक पार्ट को इस तरह फोल्डिंग करके सेंटर में इस तरह एक लाइन लगाईएगा अब देख सकते हैं मैंने सेंटर में एक लाइन लगाया आपको मार्क दिख रहा होगा और यह जो कैन्वर्स का पट्टियम रेडी किया था सेंटर को इस तरह सेंटर मिलाते हुए पहला पिन को अटेच किजिए और नीचे के सैड में भी इस तरह सेंटर को सेंटर मिलाते हुए यहाँ पर भी एक पिन को यहाँ पर भी अटेच किजिएगा इस तरह अटेच करने के बाद इधर हम लोगों ने जो स्टिचिंग किया था यह स्टिचिंग आपको ब्लाव स्पीस में आना चाहिए मिन्स के अन्वर्स के उपर नहीं जाना चाहिए इस तरह आप स्टिचिंग लागए पूरा नेक को आप देख सकते हैं पूरा हो गया है अभी पिन को में निकाल के मैं बताऊंगी और यहाँ पर आदा इंच, आफ इंच को इस तरह कपड़ा चोड़के आपको कटिंग करना है और यहाँ पर एक चोटा-चोटा कट लगाए और इस तरह कट लगाने से फोल्डिंग करने के बाद फिनिशिंग अच्छा आता है गले में इसलिए में कट लगाती हूँ, हर एक डिजाइनर ब्लाॉस को भी इसी तरह अप कट लगा के स्टिचिंग करने चाहेगा और उपर इस तरह फोल्डिंग करके और एक स्टिचिंग लगाए स्टिचिंग हो गए अभी अंदर के तरफ फोल्डिंग करके इधर यहां पर मैंने एक कौर्नर पर स्टिचिंग लगा रही हूं आप चाहिए तो आप बिना स्टिचिंग में भी आप हेमिंग कर सकते हो मिनस्तुर्पाई भी कर सकते हो आप चाहिए तो गले में लेस भी आड़ कर सकते हो आपको जो डिजैंस का जो लेसे वो भी आड़ करके आप stitching कर सकते हैं और भी कुपसुरत दिखता है देख सकते हैं वो गया है और फ्रेंट और बैक मेने दोनों बे भी अटेच किया हुआ है आप कुछ इस तरह आता है ब्लाउस का फ्रेंट सी वीडियो आपको अच्छा लागा तो प्रिंसेस का ब्लाउस कटिंग और स्टिचिंग आपको अच्छा लागा तो मेरी वीडियो को लाइक केजिए और कमेंट्स में बता सकते हैं और सब्सक्रेब करना ना बोलें